राधे राधे एवरीवन। दोस्तों, आप सभी को मेरी तरफ से जेठ मास मंगलवार भौम प्रदोष व्रत की हार्दिक शुभकामनाएं। वैदिक पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि के दिन प्रदोष व्रत रखा जाता है और ये व्रत भगवान शिव जी को समर्पित होता है। प्रदोष व्रत यदि मंगलवार के दिन पड़े तो इसे भौम प्रदोष व्रत कहा जाता है। इस दिन भगवान शिव के साथ साथ हनुमान जी का भी पूजन करना शुभ व फलदायी माना गया है। दोस्तों, भौम प्रदोष के दिन पूजन करने से मंगल दोष का प्रभाव भी कम होता है। पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ का भौम प्रदोष व्रत 4 जून 2024 मंगलवार को है और इस दिन पूजा के लिए व्रत कथा अवश्य पढ़नी चाहिए। तो आइए सुनते हैं दोस्तों भौम प्रदोष व्रत की पौराणिक कथा कहानी। पौराणिक कथा के अनुसार एक नगर में एक वृद्ध महिला रहती थी और उसका एक ही पुत्र था। वह वृद्धा हनुमान जी भक्त थी और उनके प्रति गहरी आस्था रखती थी। वृद्धा प्रत्येक मंगलवार को नियम पूर्वक व्रत रखकर हनुमान जी की आराधना करती थी। एक बार हनुमान जी ने उसकी श्रद्धा की परीक्षा लेने के बारे में सोचा। हनुमान जी साधु का भेष धारण कर वृद्धा के घर गए और उसे पुकारने लगे, है कोई हनुमान भक्त जो हमारी इच्छा पूर्ण करे? पुकार सुनकर वृद्धा बाहर आई और बोली, आज्ञा दीजिए महाराज। हनुमान भेषधारी साधु बोले, मैं भूखा हूँ, भोजन करूंगा, तू थोड़ी जमीन लीप दे। वृद्धा दुविधा में पड़ गई, अतः हाथ जोड़कर बोली, महाराज, लीपने और मिट्टी खोदने की अतिरिक्त आप कोई दूसरी आज्ञा दें, मैं अवश्य पूर्ण करूंगी। साधु ने तीन बार प्रतिज्ञा कराने के बाद कहा, तू अपने बेटे को बुला, मैं उसकी पीठ पर आग जलाकर भोजन बनाऊंगा। यह सुनकर वृद्धा घबरा गई, परंतु वह प्रतिज्ञाबद्ध थी और इसलिए उसने अपने पुत्र को बुलाकर साधु को सुपुत्र कर दिया। वेशधारी साधु हनुमान जी ने वृद्धा के हाथों से ही उसके पुत्र को पीठ के बल लेटाया और उसकी पीठ पर आग जलवाई। आग जलाकर दुखी मन से वृद्धा अपने घर में चली गई। इधर भोजन बनाकर साधु ने वृद्धा को बुलाकर कहा, तुम अपने पुत्र को पुकारो ताकि वह भी आकर भोग लगा ले। यह सुनकर वृद्धा बोली, साधु महाराज, उसका नाम लेकर मुझे और कष्ट ना पहुंचाओ आप। लेकिन जब साधु महाराज नहीं माने तो वृद्धा ने अपने पुत्र को आवाज लगाई और पुत्र घर से बाहर निकलकर आया। अपने पुत्र को जीवित देख वृद्धा को बहुत आश्चर्य हुआ और वह साधु के चरणों में गिर पड़ी। हनुमान जी अपने वास्तविक रूप में प्रकट हुए और वृद्धा को भक्ति का आशीर्वाद दिया।
यदि आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो जाने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। एंड कमेंट बॉक्स में मुझे हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। राधे राधे दोस्तों।